हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी इस बार बिहार बोर्ड से मैट्रिक या फिर इंटर का बोर्ड एग्जाम दिए हैं और इंतजार कर रहे हैं कि आपका रिजल्ट कब आएगा, तो दोस्तों आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी आई है। आपको बता दें कि बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर और बिहार के शिक्षा मंत्री ने खुद जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया है कि आखिर मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट जो है वो कब घोषित किया जाएगा। तो आपको बता दें कि काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी हम आप लोग को देने वाले हैं और हंड्रेड परसेंट सही जानकारी देने वाले हैं कि आखिर मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। यहाँ पर आप लोग क्लियरली जो है देख सकते हैं कि Bihar board tenth twelfth result, Bihar board की बारहवीं की कॉपी का मूल्यांकन अंतिम चरण में, बोर्ड अध्यक्ष ने बताया कब आ सकता है मैट्रिक इंटर रिजल्ट। यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड दसवीं की कॉपी का मूल्यांकन शुरू होने के दूसरे दिन ही मैट्रिक इंटर परीक्षा के रिजल्ट जारी होने की तारीख जो है घोषित कर दिया है। आइए सारा जानकारी डिटेल में हम आप लोग को बताते हैं। दरअसल आपको बता दें कि कल बिहार टीटी का जब रिजल्ट जारी किया जा रहा था तो उसी समय प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया ने जब आपके बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर और वहां पर ही आपके शिक्षा मंत्री देख सकते हैं कि चौधरी जी भी वहां पर मौजूद थे, तो मीडिया ने जब मैट्रिक और इंटर के रिजल्ट के बारे में पूछा तो बोर्ड अध्यक्ष ने बताया कि मैट्रिक और इंटर परीक्षा का रिजल्ट जो है जल्द जारी किया जाएगा। यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति BSEB देखरेख में मैट्रिक इंटर की दसवीं का जो मूल्यांकन काम जो है वो हो रही है और दसवीं की कॉपी का मूल्यांकन कार्य चौबीस तक चलेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि कल एसटीटी के रिजल्ट प्रकाशित के दौरान शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी और बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने मैट्रिक इंटर के परिणाम के बारे में बताया कि इंटर और मैट्रिक की जो है परीक्षा का रिजल्ट जो है जल्द जारी किया जा सकता है। और यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि वर्ष 2020 में देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड बारहवीं परीक्षा तीन फरवरी से तेरह फरवरी तक आयोजित की गई थी, जिसके रिजल्ट देख सकते हैं कि मात्र 40 दिन बाद ही जारी कर दिए गए थे। बोर्ड अध्यक्ष ने 24 मार्च 2020 को इंटर का रिजल्ट जारी किया था और बोर्ड अध्यक्ष ने बताया कि इस बार रिजल्ट आने में है ना अधिक देर नहीं लगेगी। श्री किशोर ने यानी कि आनंद किशोर ने बताया कि इस बार इंटर का रिजल्ट 28 मार्च के आसपास आने की संभावना है। तो यहाँ पर आप लोगों ने क्लियरली डेट देखा कि 28 मार्च के आसपास यहाँ पर आपका रिजल्ट जो है आने की 100 परसेंट संभावना है। और यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा का रिजल्ट जो है वो official website Bihar board online dot G O V dot in पर जारी किया जाएगा। तो ये था आज का दोस्तों महत्वपूर्ण जानकारी। अट्ठाईस मार्च आप लोग जो है याद रखेंगे। आशा करते हैं कि आज का जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा होगा। जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि सभी तक ये सही जानकारी पहुँच सके।